Hi friends, welcome channel fact Ganesha. तो दोस्तों, नौकरी व्यापार में बहुत सी अड़चनें चालू है, आर्थिक मंदी थमने का नाम नहीं ले रही है। जी हाँ दोस्तों, नौकरी वारंवार छूट रही है। नौकरी तो है लेकिन प्रमोशन नहीं हो पा रहा है। दोस्तों, बिजनेस चल रहा है पर तेजी से नहीं, रुक रुक के चल रहा है। दोस्तों, ऐसे में घर पर कुछ भी ठीक नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? तो दोस्तों, शनिवार के दिन, जी हाँ दोस्तों, शनिवार के दिन भगवान शनिदेव को समर्पित होता है। इस दिन दोस्तों, इस दिन कुछ दान करें तो आपके जीवन में बहुत से ऐसे बदलाव हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, शनिवार के दिन ऐसी कुछ 5 चीज़ें हैं जिसे दान करने से आपका तकदीर, आपका भाग्य, जी हाँ दोस्तों, नौकरी व्यापार में आ रही आपकी अड़चने तुरंत सॉल्व हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपकी नौकरी वारंवार छूट रही तो आपको अच्छी नौकरी मिल सकती है। दोस्तों, व्यापार आपका नहीं चल रहा है तो वो दौड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, व्यापार आपका तेजी में चल सकता है। दोस्तों, घर में सब कुछ ठीक हो सकता है। सिर्फ आपको शनिवार के दिन ये 5 चीज़ें दान करनी है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप 5 चीज़ें 11 शनिवार तक, जी हाँ दोस्तों, 11 शनिवार तक ये 5 चीज़ें दान करते हैं तो दोस्तों आपकी किस्मत खुलती जाएगी और दोस्तों आप अच्छी सफलता पा लेंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की, दोस्तों शनिवार के दिन ऐसे कुछ 5 दान कीजिएगा जिससे दोस्तों आपकी किस्मत खुलने लगेगी। तो दोस्तों, ये दान आपको 11 शनिवार अवश्य करने चाहिए। तो दोस्तों, ये वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकॉन प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक जरूर करें। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से। दोस्तों, शनि की पीड़ा समाप्त करने के लिए लोहे का छल्ला धारण किया जाता है। ये छल्ला अगर घोड़े की नाल या नाव की कील से बना हो तो ज़्यादा लाभकारी होता है। इस छल्ले को धारण करने के लिए जो अंगूठी बनाई जाती है दोस्तों, उसको आग में नहीं तपाया जाता। जी हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं दोस्तों शनि के पास सबसे प्रिय चीज़ें। दोस्तों, शनिवार को सरसों को तेल में थोड़ी देर रख दे, फिर जल से धोकर दाहिने हाथ की मध्यमा उंगली में धारण कर ले। अगर आपको शनि के कारण शरीर पीड़ा, दोस्तों अगर आपको शनि के कारण शारीरिक पीड़ा या दुर्घटना का योग है तो आप इसको धारण करना बेहद ही शुभ होगा। जी हाँ दोस्तों, शनिवार के दिन शनि के लिए सरसों के तेल का दान करना और प्रयोग करना काफ़ी अनुकूल परिणाम देता है। अगर शनि के कारण चीज़ें एक दोस्तों अगर शनि के कारण चीज़ें रुक गई है और जीवन में कोई सफलता नहीं मिल पा रही है तो सरसों के तेल का विशेष प्रयोग करें। शनिवार को प्रातः लोहे के पात्र में सरसों का तेल ले, उसमें 1 रुपये का सिक्का डाले। तेल में अपना चेहरा देकर किसी निर्धन व्यक्ति को दान करे या पीपल के नीचे रखाए। दोस्तों, शनि की कृपा पाने के लिए शनिवार को पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक भी जलाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, शनिवार के कारण धन की समस्या में काली उड़द की दाल या काले तिल का प्रयोग करें। शनिवार को सायंकाल 1.25 किलो काली उड़द की दाल या काला तिल किसी निर्धन व्यक्ति को दान करें। दोस्तों, कम से कम ये 11 शनिवार अवश्य दान करें। दोस्तों, दान करने के साथ ही आपकी आर्थिक समस्या समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, जिस शनिवार को काली दाल या काला तिल दान करें उस दिन स्वयं इस दाल को ना खाए। जी हाँ दोस्तों, अवश्य ध्यान रखें। शनि के लिए जो तमाम दान किए जाते हैं उनमें खाना बनाने के लोहे के बर्तन विशेष महत्व रखते हैं। जी हाँ, शनि अगर दुर्घटना कारक हो तो खाना बनाने के लोहे के बर्तन का दान करना चाहिए। शनिवार को शाम को किसी निर्धन व्यक्ति को तवा, कढ़ाई या लोहे के बर्तन दान करने से दुर्घटना के योग टल जाते हैं। दोस्तों, अगर स्वास्थ्य की गंभीर समस्या हो और बीमारी नहीं जा पा रही है तो पहनने के लिए काली चीज़ें दान करनी चाहिए। शनिवार को शाम किसी निर्धन व्यक्ति को काले कपड़े और काले जूते का दान अवश्य करें। दान करने के बाद उस निर्धन व्यक्ति से आशीर्वाद ले, आपका स्वास्थ्य धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। दोस्तों, घोड़े की नाल। जी हाँ दोस्तों, घोड़े की नाल का शनि के लिए अत्यंत महत्व होता है, परंतु ध्यान रखें कि उसी घोड़े की नाल का शनि के लिए प्रयोग करें जो घोड़े के पैर में पहने लगी रही हो। जी हाँ दोस्तों, एकदम नई खरीदी हुई बिना इस्तेमाल की गई नाल कोई प्रभाव पैदा नहीं करती है। दोस्तों शुक्रवार को घोड़े की नाल ले आए, सरसों के तेल में धोकर शुद्ध कर ले। शनिवार को शाम को घर के मुख्य द्वार पर यू के आकार की तरह लगा दे। ऐसा करने से घर के सभी लोगों पर शनि की कृपा रहेगी और घर में कलह नहीं होगा। तो दोस्तों, इस तरह शनिवार के दिन आप उपाय करते हैं तो दोस्तों आपकी किस्मत खुलने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, अच्छे दिन की शुरुआत होगी, आपके रुपए पैसों की तंगी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और दोस्तों नौकरी व्यापार अच्छे से चलने लगेगा। तो दोस्तों, देर किस बात की, शनिवार के दिन ये उपाय अवश्य करें। तो दोस्तों, आपकी वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ओम शनि शनिश्चराय नमः अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद।